जिनके आपित्र दोश होता है, कालसरब दोश होता है, वास्तु दोश होता है, उनको ज्यादा कुछ नहीं करना होना, महाराज एक बेल का फल लीजिए, क्या लेना है? बेल का फल, बेल पत्री का जो फल होता है, उसको ले लो, उसके अंदर का जो गुर्दा होता है, अंदर क जो भाग होता है उसको निकाल दीजिए और उस बेल के फल में आटा सेकर उसमें शक्कर मिलाकर उसको उसके अंदर भर लीजिए अम्श्या के दिन शुबहा दस वजे से पहले उस बेल फल में जिसमें तुमने पंजेरी भरी है आठा सेट कर भराए सक्र के साहल में उसको अपने घर में ओमाने के बाद में जिसको काल सरब दोष पताया है पित्र दोश बताया है या वास्तू दोश का इसमन बताया है घर में सब्दूर गुमाकर अपने परिवार का हाथ का इसपर्श करा कर पीपल के पेड़ के नीचे दखड़ा कोरकर उस बेल पत्र के उस फल को दाब दीजिए उस फल को उसमें दबा दीजिए महाराज केवल एक अमवस्या करना रहता है पित्रों के दोश से मुक्ती मिलती है और हमारे घर के कारे सफल होना प्रारम हो जाते हैं कारे की सफलता होती है कारे में सफलता प्राप्त होने लगते हैं हम तो कई बार करते हैं महाराज जी अगर ऐसा लगे किसी ओशद ही को आप आप नहीं ले रहा हैं, मालूम पड़े कि ओम्सथी आपको लग नहीं नहीं, शुम नहीं हम पारहा हुआ। नहीं लग रहा हुआ हुआ। जन्सक्रान और फेक से चाव पॅर ऐस्थ दिन माय हैं। जो उतने कि उतनने यहां पेटी भी उंचा नीचा चल रहा है पर लेवल में नहीं आरहा हा शुगर भी लेवल में नहीं आ रहे हैं तो प्रयास करें पर उमारा जाए बेल पत्री के फल का जो गुर्दा है अंदर का जो भाग है फल का उसको पानी में गला लीजिए और प्रदोश की प्रदोश कम से कम प्रदोश नहीं हो और बिमारी जरा दवाई लगी नहीं रही हो तो बिना प्रदोश के भी कर सकते हैं उसको पानी में गला दीजिए और उस बेले के फल का गुर्दा सा गला हुआ पानी शिवजी को ले जाकर समर्पित कर दीजिए उस पानी में से थोड़ा सा एक चम्मच पानी शिवजी पे चड़ा हुआ लेकर जाईए उस पानी को जो बिमार रहती है उसको ओशदी देने से पहले मात्र आधी चम तो यह पका है कि ओशदी अपना कारे करना प्रारम कर देगी और वो स्वस्त होना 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 प्रारम कर देगी और वो स्वस